नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले हैं अधिगम सीखने से संबंधित 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। आज एक सीरीज स्टार्ट की है जिसमें आपको 250 प्रश्न मिलेंगे अधिगम से संबंधित, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, तो आपको स्किप नहीं करना है। ये भाग एक है, ऐसे जब तक वीडियो अपलोड होते रहेंगे जब तक के 250 प्रश्न कंप्लीट नहीं हो जाते, तो आपको स्किप नहीं करना है, वीडियो को पूरा देखना है और अंत में हमें ज़रूर बताना है कि आज का जो वीडियो है वो आपको कैसा लगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, विकास की प्रक्रिया संबंधित है। यहाँ पर जो विकास की प्रक्रिया होती है वो किससे संबंधित होती है? अधिगम से होती है, कौशल अधिगम से होती है, दोनों से होती है या फिर मूल्यों से होती है। तो यहाँ पर जो विकास की प्रक्रिया होती है वो अधिगम से भी संबंधित होती है और कौशल अधिगम से भी संबंधित होती है। तो राइट आंसर आपका क्या होगा? ए एवं बी दोनों से। दूसरा प्रश्न, विकास की मंद गति की स्थिति में अधिगम होता है। यहाँ पर देखिए साधारण सा प्रश्न है, यहाँ पर देखिए मंद गति हो रही है तो उसकी स्थिति भी किस प्रकार की होगी? मंद ही होगी, यानी कि विकास की मंद गति की स्थिति में जो अधिगम होगा, जो सीखना होगा वो भी मंद होगा। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका बी वाला होगा। चलिए तीसरा प्रश्न है, अधिगम के लिए आवश्यक है। यहाँ पर सीखने के लिए आपको आवश्यक बताना है क्या है? बालक की मानसिक स्वस्थता है, शारीरिक स्वस्थता है, दोनों है या फिर सामाजिक स्वच्छता है। तो यहाँ पर अधिगम के लिए पूछा गया है, तो बालक की मानसिक स्वस्थता और शारीरिक स्वच्छता दोनों ही आवश्यक होती है अधिगम के लिए। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर ए और बी दोनों होगा। कौशलात्मक अधिगम के लिए प्रमुख आवश्यकता होती है। यहाँ पर देखिए प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है आपको। कौशलात्मक अधिगम के बारे में पूछा गया है कि इसके लिए प्रमुख आवश्यकता क्या होती है? शारीरिक विकास की होती है, सामाजिक विकास की होती है, नैतिक विकास की होती है या फिर मूल्यों के विकास की होती है। तो राइट आंसर होगा कौशलात्मक अधिगम के लिए जो प्रमुख आवश्यकता होती है वो शारीरिक विकास की होती है। यहाँ पर पहला वाला आपका विकल्प सही होगा। चलिए अगला प्रश्न है, अस्थि विकलांग बालकों के समक्ष अधिगम प्रक्रिया में बाधा उत्पन्न होती है। यहाँ पर आपको कारण बताना है, शारीरिक विकास के कारण होती है, सामाजिक विकास के कारण होती है, मानसिक विकास के कारण होती है या फिर मूल्यों के विकास के कारण होती है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा जो अस्थि विकलांग बालकों के समक्ष अधिगम प्रक्रिया में बाधा उत्पन्न होती है वो शारीरिक विकास के कारण होती है। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला होगा। चलिए, व्यक्ति को प्रभावशाली बनाने तथा व्यक्तित्व गुणों के सीखने में आवश्यक होता है। शारीरिक विकास होता है, सामाजिक विकास होता है, मानसिक विकास होता है या फिर इनमें से सभी होता है। साधारण सा प्रश्न, यदि आप विकास, प्रश्न के साथ साथ विकल्प को अच्छे से पढ़ेंगे तो आपका राइट आंसर आपके सामने होगा कि जो व्यक्तित्व को प्रभावशाली बनाने तथा व्यक्तित्व गुणों के सीखने में आवश्यक होता है वो शारीरिक विकास भी होता है, सामाजिक विकास भी होता है और मानसिक विकास भी होता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? फोर्थ वाला होगा, इनमें से सभी।
स्वस्थ शरीर में निहित है, स्वस्थ हड्डी होती है, स्वस्थ मन होता है, स्वस्थ विचार होता है या फिर स्वस्थ कार्य क्षमता होती है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा कि स्वस्थ शरीर में जो निहित होता है वह स्वस्थ मन होता है। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर कौन सा होगा? बी वाला होगा, स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन होगा। चलिए, गतिविधि आधारित गतिविधि आधारित अधिगम के लिए आवश्यक है। यहाँ पर देखिए, गतिविधि आधारित अधिगम के लिए आपको आवश्यक बताना है क्या है, शारीरिक विकास है, मानसिक विकास है, दोनों है या फिर नैतिक विकास है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा जो गतिविधि आधारित अधिगम के लिए आवश्यक होता है वो शारीरिक विकास भी होता है और मानसिक विकास भी होता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर कौन सा होगा? ए एवं बी दोनों होगा। चलिए, नवा प्रश्न है, विकलांग बालकों के समक्ष विद्यालय में समायोजन की समस्या का प्रमुख कारण होता है। यहाँ पर देखिए, समायोजन की समस्या का प्रमुख कारण आपको बताना है। शारीरिक विकास का होगा, नैतिक विकास का होगा, सामाजिक विकास का होगा या फिर मूल्यों के मूल्यों का विकास का होगा। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा कि जो विकलांग बालक होते हैं उनके समकक्ष विद्यालय में जो समायोजन की समस्या का प्रमुख कारण होता है वो हमेशा याद रखिएगा शारीरिक विकास का होता है। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका पहला वाला होगा। चलिए, शारीरिक विकास शारीरिक विकास को इसलिए महत्वपूर्ण माना जाता है क्योंकि क्यों माना जाता है, यह मानसिक विकास में योगदान देता है इसलिए, यह अधिगम में योगदान देता है इसलिए, यह कौशलों के सीखने में योगदान देता है इसलिए, या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा जो शारीरिक विकास को इसलिए महत्वपूर्ण माना जाता है क्योंकि यह मानसिक विकास में भी योगदान देता है, यहाँ अधिगम में योगदान देता है, यहाँ कौशलों के सीखने में भी योगदान देता है। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो उपरोक्त सभी होगा। चलिए, ग्यारहवां प्रश्न है, मानसिक रूप से मंद बालक का अधिगम स्तर कम होता है क्योंकि ये बालक विषय वस्तु पर ध्यान नहीं दे पाते हैं, इनका मानसिक विकास पूर्ण नहीं होता है, दोनों या फिर ये सामाजिक रूप से विकसित नहीं होते हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा जो मानसिक रूप से मंद बालक का अधिगम स्तर कम होता है, ये क्यों होता है, इसका कारण आपसे पूछा गया है। तो राइट आंसर होगा क्योंकि ये बालक विषय वस्तु पर ध्यान नहीं दे पाते हैं, साथ इनका मानसिक विकास भी पूर्ण नहीं हो पाता है। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका ए एवं बी दोनों होगा। चलिए, अवधान का संबंध होता है, जो अवधान है इसका संबंध किससे होता है? मानसिक विकास से होता है, सामाजिक विकास से होता है, नैतिक विकास से होता है या फिर इनमें से सभी से होता है। तो याद रखिएगा जो अवधान का संबंध होता है वो हमेशा मानसिक विकास से होगा। अवधान का संबंध मानसिक विकास से होगा। यहाँ पर इनमें से सभी विकल्प राइट नहीं होगा, यहाँ पर राइट विकल्प जो होगा वो पहला वाला होगा। चलिए, तेरहवां प्रश्न है, स्मृति विहीन बालक का अधिगम स्तर निम्न होता है क्योंकि यहाँ पर देखिए प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। स्मृति विहीन बालक के बारे में पूछा गया है कि जो इसका अधिगम स्तर होता है वो निम्न होता है। कारण पूछा गया है क्यों होता है, उसका मानसिक विकास नहीं होता इसलिए, उसका सामाजिक विकास नहीं होता है इसलिए, उसका नैतिक विकास नहीं होता है, या फिर वहाँ एक अविकसित बालक होता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा कि जो स्मृति विहीन बालक का अधिगम स्तर निम्न होता है क्योंकि उसका जो मानसिक विकास होता है वो नहीं होता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा वो क्या होगा, पहला वाला होगा। एक बालक अपनी शैक्षिक समस्याओं का समाधान करने में असमर्थ है तो माना जाएगा। यहाँ पर देखिए एक बालक है जो अपनी शैक्षिक समस्याओं का समाधान करने में असमर्थ है, वो नहीं कर पा रहा है। तो यहाँ पर बताना है आपको कि उसमें किसका अभाव होगा, सामाजिक विकास का होगा, नैतिक विकास का होगा, मानसिक विकास का होगा, या फिर सहयोग का अभाव होगा। तो यहाँ पर एक बालक अपनी शैक्षिक समस्याओं का समाधान नहीं कर पा रहा है, वो असमर्थ है, तो उसमें मानसिक विकास का अभाव होगा। किसका होगा, मानसिक विकास का। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका तीसरा वाला सही होगा। चलिए पंद्रहवां प्रश्न है, प्रभावी एवं उच्च अधिगम के लिए आवश्यक। यहाँ पर देखिए प्रभावी एवं उच्च अधिगम के लिए पूछा गया है क्या आवश्यक है, मानसिक विकास, सामाजिक विकास, नैतिक विकास या फिर मूल्यों का विकास। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा, यहाँ पर प्रभावी एवं उच्च अधिगम के लिए आपको आवश्यक बताना है, तो आपका राइट आंसर क्या होगा, मानसिक विकास। प्रभावी एवं उच्च अधिगम के लिए मानसिक विकास आवश्यक है। तो यहाँ पर पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। अधिगम से संबंधित मानसिक शक्तियाँ, यहाँ पर देखिए अधिगम से संबंधित मानसिक शक्तियाँ के बारे में पूछा गया है। स्मृति है, अवधान है, चिंतन है या फिर इनमें से सभी हैं। तो यहाँ पर जो अधिगम या फिर सीखने से संबंधित जो मानसिक शक्तियाँ होगी वो स्मृति भी होगी, चिंतन भी होगा और अवधान भी होगा। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर कौन सा होगा, इनमें से सभी। चलिए अगला प्रश्न है, कक्षा में अधिगम प्रक्रिया हेतु बालकों का समूह विभाजन किस आधार पर किया जाता है? प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। कक्षा में अधिगम प्रक्रिया हेतु बालकों का समूह विभाजन के बारे में पूछा गया है कि किस आधार पर इनका किया जाता है, मानसिक, सामाजिक, नैतिक या फिर मूल्यों के आधार पर। तो राइट आंसर आपका होगा कि कक्षा में अधिगम प्रक्रिया हेतु बालकों का जो समूह विभाजन होता है वो मानसिक विकास के आधार पर होता है। किस प्रकार से होता है? मानसिक विकास के आधार पर होता है। तो पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। चलिए अगला प्रश्न है, अधिगम प्रक्रिया में चिंतन की प्रभावशीलता प्रदर्शित करती है। यहाँ पर देखिए हर प्रश्न को आपको ध्यान से पढ़ना है, उसके बाद ही आप चाहे तो इसका आंसर पहले सोच सकते हैं, समझ सकते हैं, या फिर कॉपी में या फिर कमेंट्स के माध्यम से भी आप इसका आंसर दे सकते हैं पहले। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको जानना है कि प्रश्न में पूछा क्या गया है। प्रश्न में अधिगम प्रक्रिया में चिंतन की प्रभावशालिता किससे प्रदर्शित है, सॉरी किसको प्रदर्शित होती है। तो यहाँ पर उच्च सामाजिक विकास को होती है, उच्च नैतिक विकास को होती है, उच्च मूल्यों के विकास को होती है या फिर उच्च मानसिक विकास को होती है। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा उच्च मानसिक विकास को। याद रखिएगा अधिगम प्रक्रिया में जो चिंतन की प्रभावशीलता प्रदर्शित करती है वो उच्च मानसिक विकास को करती है। तो फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। चलिए, अधिगम प्रक्रिया में प्रमुख भूमिका होती है। यहाँ पर देखिए जो अधिगम प्रक्रिया होती है, जो सीखने की प्रक्रिया होती है, उसमें प्रमुख भूमिका किसकी होती है? मानसिक शक्तियाँ की होती है, नैतिक की होती है, सामाजिक की होती है, या फिर इनमें से सभी की होती हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो याद रखिएगा जो सीखने की प्रक्रिया होती है वो मानसिक शक्तियों की भी होती है, नैतिक शक्तियों की भी होती हैं और सामाजिक शक्तियों की भी होती है। तो राइट आंसर आपका इनमें से सभी होगा। चलिए अगला प्रश्न है, किसी कार्य को सीखने में सफलता के लिए आवश्यक है। यहाँ पर आपको बताना है कि किसी कार्य को आप यदि सीख रहे हैं तो उसकी सफलता के लिए क्या आवश्यक है। उचित शारीरिक विकास है, मानसिक विकास है, दोनों है, या फिर नैतिक विकास है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिएगा किसी कार्य को सीखने में जो सफलता के लिए आवश्यक होता है वो शारीरिक विकास, या कह सकते हैं कि उचित शारीरिक विकास और उचित मानसिक विकास आवश्यक होता है। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर दोनों होगा, यानी कि सी वाला विकल्प आपका सही होगा। चलिए अगला प्रश्न है, उच्च मानसिक विकास के लिए आवश्यक है। यहाँ पर उच्च मानसिक विकास के लिए क्या आवश्यक है इसके बारे में आपको बताना है। विकल्प आपके सामने है, उत्तम स्वास्थ्य है, सद्विचार है, नैतिक विचार है, या फिर आदर्श विचार है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा उत्तम स्वास्थ्य, जो उच्च मानसिक विकास के लिए आवश्यक होगा। जब तक आपका उत्तम स्वास्थ्य नहीं होगा तब तक आपका उच्च मानसिक विकास नहीं हो सकता। तो इसके लिए क्या आवश्यक होगा? उत्तम स्वास्थ्य आपका राइट आंसर होगा। पहला वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही होगा। चलिए, मानसिक विकास की मंदता प्रभावित करती है। यहाँ पर देखिए जो मानसिक विकास होती है, मानसिक विकास होता है उसकी मंदता किसको प्रभावित करती है? अधिगम को करती है, शिक्षण को करती है, शिक्षण अधिगम को करती है, या फिर मूल्यों को करती है। सरल सा प्रश्न, यदि आप इसको ध्यान देंगे तो आप आंसर लगा सकते हैं कि ये अधिगम को, यानी कि मानसिक विकास की जो मंदता है वो अधिगम को प्रभावित करती है। तो यहाँ पर पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। चलिए अगला प्रश्न है, यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो आपको वीडियो को लाइक करना है। प्रतिभाशाली बालकों का अधिगम स्तर उच्च पाया जाता है क्योंकि उनका मानसिक विकास होता है, सामान्य होता है, उच्च होता है, मंद होता है, इनमें से सभी। तो यहाँ पर देखिए प्रतिभाशाली बालकों का अधिगम पूछा गया है कि इनका जो स्तर होता है वो उच्च पाया जाता है क्योंकि उनका मानसिक जो विकास होता है वो किस प्रकार का होता है। तो साधारण सी बात है, यहाँ पर देखिए प्रतिभाशाली बालक है तो उसका जो स्तर उच्च यहाँ पर बताया गया है अधिगम का, तो उनका जो मानसिक विकास होता है वो भी किस प्रकार का होगा, उच्च ही होगा। तो बी वाला विकल्प आपका सही होगा। चलिए अगला प्रश्न है, अरस्तु के अनुसार शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य माना जाता है। यहाँ पर देखिए पूछा क्या गया है, किसके अनुसार पूछा गया है, उसके अकॉर्डिंग ही आपको आंसर देना है। मानसिक शक्तियों का विकास है, सामाजिक का है, भाषाई शक्ति का विकास है, या फिर मानवीय मूल्यों का विकास है। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा अरस्तु के अनुसार जो शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य माना जाता है वो मानसिक शक्तियों का विकास माना जाता है। तो यहाँ पर जो पहला वाला विकल्प होगा वो आपका सही होगा। चलिए अगला प्रश्न है, शिक्षक के मानसिक स्वास्थ्य का प्रभाव पड़ता है। यहाँ पर किस पर प्रभाव पड़ता है? शिक्षक के मानसिक स्वास्थ्य का आपको बताना है। शिक्षण पर पड़ता है, अधिगम पर पड़ता है, शिक्षण अधिगम दोनों पर पड़ता है, या फिर संपूर्ण शैक्षिक प्रबंधन पर प्रबंध पर पड़ता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा जो शिक्षक के मानसिक स्वास्थ्य का प्रभाव पड़ता है वो शिक्षण पर भी पड़ता है और अधिगम पर भी पड़ता है। तो आपका राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? तीसरा वाला होगा। चलिए, वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग प्रमुख रूप से अधिगम में उन छात्रों के लिए किया जा सकता है जो छात्र होते हैं, किस प्रकार के होते हैं, प्रतिभाशाली होते हैं, उच्च मानसिक विकास वाले होते हैं, दोनों होते हैं, या फिर सामान्य विकास वाले होते हैं। यदि आप प्रश्न को ध्यान से पढ़ेंगे तो राइट आंसर आपके सामने होगा। जो वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग प्रमुख रूप से अधिगम में उन छात्रों के लिए किया जा सकता है जो छात्र प्रतिभाशाली भी होते हैं और जो उच्च मानसिक विकास वाले भी होते हैं। तो आपका राइट आंसर यहाँ पर ए एवं बी दोनों होगा। चलिए, समवेगों का संबंध होता है। यदि आपने संवेग अच्छे से पढ़ा होगा तो यहाँ पर राइट आंसर आप लगा सकते हैं कि मूल प्रवृत्ति से हैं, दुख से हैं, सुख से हैं, या फिर इनमें से सभी हैं। तो यहाँ पर देखिए संवेगों का संबंध पूछा गया है तो आपका राइट आंसर होगा मूल प्रवृत्तियों से। याद रखिएगा जो संवेगों का संबंध होता है वह मूल प्रवृत्तियों से होता है। अधिगम की प्रक्रिया के प्रभावी रूप से विकसित होने के लिए क्या आवश्यक है? संवेगात्मक स्थिरता है, संवेगात्मक अस्थिरता है, दोनों हैं, या फिर मूल प्रवृत्ति है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा कि अधिगम की जो प्रक्रिया के प्रभावी रूप से विकसित होने के लिए जो आवश्यक होगा वो संवेगात्मक स्थिरता होगी। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर पहला वाला होगा। चलिए, भौतिक विकास एवं अधिगम के मूल में समावेश है। यहाँ पर देखिए भौतिक विकास एवं अधिगम के मूल में क्या समावेश है? संवेगात्मक विकास है, नैतिक विकास है, मानवता का विकास है, या फिर आदर्शों का विकास है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा भौतिक विकास एवं अधिगम के मूल में समावेश क्या है, कौन सा विकास है, तो वो संवेगात्मक विकास होगा। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला होगा। सृजन की क्रिया किस संवेग से बाधित होती है? क्रोध से होती है, घृणा से होती है, भूख से होती है, या फिर प्यास से होती है। यहाँ पर देखिए सृजन की क्रिया के बारे में आपसे पूछा गया है कि ये किस संवेग से बाधित होती हैं, तो याद रखिएगा ये घृणा से होती है। सृजन की क्रिया घृणा संवेग से बाधित होती है। तो यहाँ पर जो बी वाला विकल्प होगा वो आपका सही होगा। चलिए अगला प्रश्न है, व्यवहार के सीखने में योगदान होता है, संवेगों का होता है, मूल्यों का होता है, आदर्शों का होता है, या फिर इनमें से सभी का होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान दीजिएगा जो व्यवहार के सीखने का योगदान होता है वो संवेगों का होता है। किसका होता है? संवेगों का होता है। यहाँ पर जो पहला वाला विकल्प रहेगा वो आपका सही होगा।
शैशवावस्था में प्रमुख रूप से विकसित होता है, प्रेम होता है, भय, क्रोध या फिर इनमें से सभी। यहाँ पर शैशवावस्था के बारे में पूछा गया है तो यहाँ पर राइट आंसर होगा, यदि आपने शैशवावस्था में किसी बालक या फिर बालिका को देखा होगा तो उसमें जो विकसित होता है वो प्रेम भी होगा, क्रोध भी होगा और भय भी होगा। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका इनमें से सभी होगा। चलिए अगला प्रश्न है, व्यवहार में मर्यादा का समावेश पाया जाता है, यहाँ पर किसके कारण पाया जाता है बताना है। संवेगात्मक स्थिरता के कारण पाया जाता है, संवेगात्मक अस्थिरता के कारण पाया जाता है, दोनों के कारण या फिर ये सभी के कारण। तो यहाँ पर देखिए मर्यादा की बात हो रही है व्यवहार में, तो अस्थिरता के कारण तो नहीं पाया जाएगा, ये किसके कारण पाया जाएगा? संवेगात्मक स्थिरता के कारण पाया जाएगा व्यवहार में मर्यादा का समावेश। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर पहला वाला होगा। चलिए, बालक शीघ्रता से निर्णय लेने की क्षमता सीखता है, किसमें सीखता है, कौन सी अवस्था में सीखता है? किशोरावस्था में, बाल्यावस्था में, शैशवावस्था में या फिर इनमें से सभी में। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। देखिए बालक शीघ्रता से निर्णय लेने के बारे में यहाँ से पूछा जा रहा है कि ये जो क्षमता है वो किस अवस्था में सीखता है, तो याद रखिएगा वो किशोरावस्था में सीखता है। बालक शीघ्रता से निर्णय लेने की जो क्षमता सीखता है वो किशोरावस्था में सीखता है। चलिए, व्यक्तित्व निर्माण एवं विकास की प्रक्रिया में योगदान होता है, किसका होता है? संवेगों का स्थायित्व का होता है, संवेगों का अस्थायित्व का होता है, दोनों का होता है या फिर मूल प्रवृत्ति का होता है। तो याद रखिएगा काफ़ी इंपॉर्टेंट है, व्यक्तित्व निर्माण एवं विकास की प्रक्रिया के बारे में योगदान पूछा गया है, तो ये संवेगों का स्थायित्व का होगा। किसका योगदान होगा? संवेगों का स्थायित्व का योगदान होगा व्यक्तित्व निर्माण एवं विकास की प्रक्रिया में। तो यहाँ पर पहला वाला आपका राइट आंसर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, एक किशोर भूख लगने पर खाना बनाने का प्रयास करता है तथा खाना बनाना सीख जाता है, उसका यहाँ प्रयास माना जाएगा। किस प्रकार का माना जाएगा? संवेग द्वारा सीखना होगा, सहयोग द्वारा सीखना होगा, अनुकरण द्वारा सीखना होगा या फिर इनमें से सभी। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा, देखिए इनमें से सभी तो इसका राइट आंसर नहीं हो सकता, ये होगा संवेगों द्वारा सीखना। एक किशोर भूख लगने पर खाना बनाने का प्रयास करता है तथा खाना बनाना सीख जाता है, तो उसका जो यहाँ प्रयास माना जाएगा दोस्तों वो संवेग द्वारा सीखना माना जाएगा। यहाँ पर पहला वाला जो विकल्प होगा आपका वो सही होगा। चलिए, एक बालक जो धन की आवश्यकता होने पर पिता से धन मांगता है, इसके लिए उपेक्षा मिलने पर वह धन कमाने के लिए विभिन्न कौशलों का विभिन्न कौशलों को सीखने लगता है। इस कार्य में किस संवेग का योगदान होता है? यहाँ पर देखिए कोई बालक है जो अपने पिता से पैसे मांगता है लेकिन उसको वहाँ से पैसे नहीं मिलते हैं, क्या मिलता है? उपेक्षा मिलती है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि इसके लिए कौन सा संवेग का योगदान होता है इस कार्य के लिए। आत्म अभिमान का होता है, सहयोग का होता है, भूख का होता है या फिर दैन्यता का होता है। तो ये आत्म अभिमान का योगदान होता है इस कार्य में संवेग का। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर कौन सा होगा? पहला वाला होगा।
चलिए, एक बालक मर्यादित व्यवहार को सीखता है, इसके मूल में उद्देश्य निहित होता है। किस प्रकार का विकास का जो मूल उद्देश्य निहित होता है? चारित्रिक होता है, नैतिक होता है, सामाजिक होता है या फिर इनमें से सभी होता है। तो यहाँ पर एक बालक है जो मर्यादित व्यवहार को सीखता है तो उसमें चारित्रिक विकास का भी होता है, नैतिक विकास का भी होता है और सामाजिक विकास का भी होता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर इनमें से सभी होगा। चलिए, मुनरो के अनुसार चरित्र में समावेश होता है। यहाँ पर देखिए किसके अनुसार पूछा गया है, ये इंपॉर्टेंट है। मुनरो के अनुसार पूछा गया है, स्थायित्व का होता है, सामाजिक निर्णय लेने का होता है, दोनों का होता है या फिर अस्थायित्व का होता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा जो मुनरो के अनुसार चरित्र में समावेश होता है वो स्थायित्व का भी होता है और सामाजिक निर्णय लेने का भी होता है। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो ए एवं बी दोनों होगा। चलिए, चारित्रिक विकास के अंतर्गत छात्र सीखता है आत्मानुशासन से सीखता है, मर्यादित व्यवहार से, नैतिक व्यवहार से या फिर इनमें से सभी। यदि आप प्रश्न को ध्यान से पढ़ेंगे और चार विकल्पों को ध्यान से पढ़ेंगे तो राइट आंसर आपके सामने है कि जो चारित्रिक विकास के अंतर्गत छात्र सीखता है वो आत्म अनुशासन से भी सीखता है, मर्यादित व्यवहार से भी सीखता है और नैतिक व्यवहार से भी सीखता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर इनमें से सभी होगा। चरित्र को माना जाता है सामाजिक धरोहर, व्यक्तिगत धरोहर, दोनों या फिर संवेगात्मक धरोहर। तो याद रखिएगा जो चरित्र को माना जाता है वो सामाजिक धरोहर माना जाता है। कौन सी धरोहर मानेंगे? सामाजिक धरोहर। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वो पहला वाला होगा। चलिए अगला प्रश्न है, चारित्रिक विकास संबंधी क्रियाओं को बालक सीखता है, पूर्वजों से सीखता है, परिवार से सीखता है, शिक्षक एवं विद्यालय से सीखता है या फिर इनमें से सभी से सीखता है। जो बालक होता है उसमें जो चरित्र होता है, जो चरित्र का विकास होता है वो किससे सीखता है, इसके बारे में आपको बताना है। तो साधारण सा प्रश्न है, आप सभी को पता होगा कि ये पूर्वजों से भी सीखता है, परिवार से भी सीखता है और शिक्षक एवं विद्यालय से भी सीखता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर कौन सा होगा? इनमें से सभी होगा। चलिए, एक बालक सत्य इसलिए बोलना सीखता है क्योंकि वहाँ यहाँ चरित्र का सर्वोत्तम गुण है, उसकी यहाँ सीखने की प्रक्रिया है। यहाँ पर आपको बताना है कि जो चरित्र का सर्वोत्तम गुण होता है वो सत्य बोलना होता है। एक बालक का ऐसा मानना है तो वो उसको सीख लेता है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि उसकी यहाँ जो सीखने की प्रक्रिया है वो किस प्रकार की है, सकारात्मक है, नकारात्मक है, रचनात्मक है या फिर ए एवं बी दोनों हैं। तो सरल सा प्रश्न है, यहाँ पर होगा सकारात्मक। यदि वो सत्य सीखना चाहता है तो ये एक सकारात्मक गुण होगा या फिर यह कह सकते हैं कि उसकी यह सीखने की जो प्रक्रिया होगी वो सकारात्मक होगी। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला होगा। चलिए, अगला प्रश्न है कि एक बालक चोरी करना छोड़कर सत्य का आचरण सीखता है तो उसको सीखने की प्रक्रिया के मूल में समाहित होता है। देखिए पहले जो बच्चा है वो चोरी करता है, उसके बाद उसको छोड़ देता है और सत्य का आचरण सीखता है। तो यहाँ पर आपको बताना है उसको सीखने की प्रक्रिया के मूल में समाहित क्या होगा। चारित्रिक विकास की भावना होगी, पुरस्कार की भावना होगी, दंड की भावना होगी या फिर इन सभी की भावना होगी। तो यहाँ पर देखिए नकारात्मक और सकारात्मक दोनों ही विकल्प आपको यहाँ पर मिल रहे हैं, तो इन सभी की भावना तो हो नहीं सकता। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा चारित्रिक विकास की उसको भावना होगी। यदि वो चोरी कर रहा है और उसको बाद में छोड़ देता है, सत्य का आचरण वो सीख लेता है, तो उसमें जो प्रक्रिया के मूल में समाहित होता है वो चारित्रिक विकास की भावना होगी। तो यहाँ पर पहला वाला आपका जो विकल्प होगा वो सही होगा। निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य अच्छे चरित्र की ओर संकेत करता है? यहाँ पर देखिए अच्छे चरित्र की ओर कौन सा संकेत करता है, कौन सा तथ्य संकेत करता है? नैतिकता है, मानवता है, कर्तव्यनिष्ठता है या फिर इनमें से सभी है। सरल सा प्रश्न है, यहाँ पर आप देखते ही आंसर बता सकते हैं कि ये नैतिकता भी होगा, मानवता भी होगा और कर्तव्यनिष्ठा भी होगा। यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो इनमें से सभी होगा। हम की भावना से संबंधित क्रियाओं को बालक किस अवस्था में सीखता है? यहाँ पर हम की भावना के बारे में पूछा गया है कि बालक किस अवस्था में सीखता है, शैशवावस्था में, बाल्यावस्था में, किशोरावस्था में या फिर इनमें से सभी। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका होगा जो हम की भावना है वो बालक बाल्यावस्था में सीखता है। कौन सी अवस्था में सीखेगा? वो बाल्यावस्था में सीखेगा। चलिए अगला प्रश्न है, बालक बालक विद्यालय में शिक्षक के गुणों को ग्रहण करता है क्योंकि वह शिक्षक को स्वीकार करता है चरित्रवान व्यक्ति के रूप में, आदर्श व्यक्ति के रूप में, दोनों में या फिर दंड प्रदान करने की शक्ति के रूप में। तो यहाँ पर जो बालक विद्यालय में शिक्षक के गुणों को ग्रहण करता है क्योंकि वह शिक्षक को चरित्रवान व्यक्ति और आदर्श व्यक्ति के रूप में स्वीकार करता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर ए एवं बी दोनों होगा। चलिए, नैतिक क्रियाओं को सीखने के समय बालक की आयु होती है। यहाँ पर जो नैतिक क्रियाओं को सीखने की समय अवधि के बारे में पूछा गया है, कितनी होती है, आयु कितनी होती है? लगभग चार वर्ष होती है, तीन वर्ष होती है, दो वर्ष होती है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा लगभग चार वर्ष। याद रखिएगा नैतिक विकास को सीखने के समय की जो बालक की आयु होती है वो लगभग चार वर्ष की होती है। बालक अपनी क्रियाओं को परिणाम के आधार पर सीखने का प्रयास किस अवस्था में करता है? यहाँ पर देखिए परिणाम के आधार पर पूछा गया है, पाँच से छः वर्ष, चार वर्ष, तीन वर्ष या फिर दो वर्ष। तो आपका राइट आंसर होगा बालक अपनी क्रियाओं को परिणाम के आधार पर जो सीखने का प्रयास करता है वो पाँच से छः वर्ष की अवस्था में करता है। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला होगा।
चलिए अंतिम प्रश्न है, क्रो एंड क्रो के अनुसार जन्म के समय बालक होता है, सामाजिक होता है, असामाजिक होता है, दोनों होता है या फिर नैतिक होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, किसके अनुसार पूछा गया है ये महत्व रखता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा वो सामाजिक भी होता है और असामाजिक भी होता है। यहाँ पर तीसरा वाला जो विकल्प रहेगा वो सही होगा। तो आगे के प्रश्न आपको इसकी जो सेकंड वीडियो आएगी उसमें मिलेंगे। 250 प्रश्न की सीरीज है, 250 प्रश्न आपको यहाँ पर अधिगम से संबंधित मिलेंगे। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा आपको कमेंट्स के माध्यम से बताना है। अच्छा लगे तो आपको शेयर करना है, लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो जल्दी ही दोस्तों एक अगले वीडियो में मिलते हैं, जब तक के लिए धन्यवाद।